दोस्तो क्या आप जानते हैं साल 1992 विश्व कप में इमकान खान की अगुवाई में जीतने वाली पाकिस्तान की टीम की कमान कप्तान बाबर आजम को चैंपियन बनाने की जिम्मेदारी दी गई है वंडे रैंकिंग में पहले स्थान पर काबिज बाबर आजम इस बार पाकिस्तान की कप्तानी करेंगे 2019 विश्व कप में सरफराज एहमत की कप्तानी में खेलने वाली पाकिस्तानी टीम सेमी फाइनल में नहीं पहुंच पाई थी और वह लीग चरण में ही बाहर हो गई थी इस बार पाबर आजम की कप्तानी में टीम सेमी फाइनल में पहुंचने की दावेदार मानी जा रही है